मैंने अपनी सुबह की शुरुवात की ग्लेनुरीज बेकरी से जो यहां की पॉपुलर बेकरी है यह बेकरी सुबह साड़े छे बजे उपन हो जाती है तो इस बेस्ट ऑप्शन फर बेकफेस्ट मैं यहां लगबग सुबह सारे 6 बजे आ गए थी इसलिए यहां भीर नहीं थी वरना यहां पूरे दिन बहुत रश होता है तो यहां पर सेल्स सर्वेस है आप बास्केट लेके कुछ भी ओडर कर सकते हैं और यहां पर आप अपने आप इसको करम करके खरे सकते हैं अरलियर आप थोड़ की ओवर है बट मैंने यहां जितने भी आइटम स्ट्राइक यह वो सब बहुत टिस्टी थे मैंने लिया था कस्टर डोनट फ्रूट केक एंड चीज डेनिश ब्रेट वाव इट एक मुलियर स्वीट ब्रेट आप यहां लाइट आप यह स्टी पर चीज डेनिश रहें दूटी के सब बहुत अचा जाएट आप यह जाएट इंटी मोजी काफे एंड बेंटी काफे आप बीश्य काफे इंट अने लिए इंटी जाएट इंटी ने खिए और जी अजची ग्रॉट स्टिर्ट तेर्ट प्रॉट अज़ा है और लिए अज़ा है तो अज़ाग रहा हूं और अज़ागा हूं ज़ूशने लिए यहां से रियू इतना जाद प्यार हा है तो लोक अज़ार्ण यह एक बहुत चोटा सा रेस्टराण है पर वेटिंग बहुत लंबी थी और काफी देर बाद हमारा नमबर आया है यहां मैन्यू में काफी डिफरेंट आइटम्स थे लाइक कोरियन, जापनीज मैंने सबसे पहले लिया था वेज मुमो एन आया हाफ टू से यह मेरी लाइफ के बेस्ट मुमो थे तु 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 हमी और ट्याय है शेजवान पनील पाओ काफी फ्लेवर्स है जिसका पनील बहुत प्रिस्पीट सौगी में है जल पर एक उड़ी से टाज लेंगाते है वाद मुझे एक फेंड मुली थी जो वहां की लोकल थी उसने मुझे बताया कि वहां आलू मिमी जरूर ट्राइ करना जो यहां सब लोग खा रहे थे आलू मिम यहां पर काफी चलता है आपको हर स्टॉल पर मिल जाएगा सब कुछ मिक्स है इसमें चिप्स, सेव, आलू, फुर टमाटो की ग्रेवी टाइपस है वाय वाय भी डाला हुए मैंने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था लेकिन वह सच में बहुत देस्टी था काफी रेष्ट रहता है इस रेस्टराउन में यहां वेज ओप्शन्स थोड़े से कम थे तो हमने मंगाया था वेजटेब लॉग ब्रिटिन जो काफी चीजी था लेकिन वेज में सिर्फ क्यारेट्स और मटर थे तो इसलिए ज्यादा अच्छा नहीं लगा देन बेकरी सेक थिस इस कुस्टरवल जोने लेंगे से पक्क ए लाया था था अधि अधिकी दूल्स तीर्श टि झाल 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 झाल